जी पोलाश जी हमारे साथ जुड़ गये हैं वेस्ट बेंगॉल से इन्होंने हमें कॉल किया है और इनकी भी एक समस्या है आईए जानते हैं पोलाश जी बताइए क्या परिशानी है आपके साथ चले पोलाश जी से हमारा संपर्ख तूट गया है उनसे बात्चीत हम करने की कोशिश करेंगे और रिक्वेस्ट भी करना चाहेंगे कि एक बार फिर से आप हमें कॉल कर सकते हैं एक और दर्शक है हमारे साथ हलो बलकुल नमस्कार जी स्वागत है कारिक्रम में दॉक्टर साथ आपको सुन पा रहे हैं सवाल करें जी जी आप बात कर रहे हैं बताईए क्या सवाल है आपका जो साथ मुझे पैरों में तकलीब है पैरों पे काले काले दब्दे हो गया है आट-दस साल से जी तकलीब कह रहे हैं तकलीब भी है क्या तकलीब ऐसे तो कुछ नहीं दिखती पर काले काले बहुत ज़्यादा हो गया है बहुत अच्छा इलाज है, जिनको भी छीपे हो जाएं, काली निशान हो जाये, या वहाँ से के निशान हो जाए, वहाँ से निकलते हो, ऐसी डिटी बनती हो, कब्ज रहता हो या ऐसे आप जैसे निशान हो जाते हो, तो इनके लिए बहुत अच्छा एक इलाज है अलसी लीजिए आप 500 ग्राम, 500 ग्राम अलसी, हलका सा भूने, उसका पॉडर बना ले नमक जैसा होता है, खाने में नमकीन नहीं होता, इसे जैतून का रसायन भी कहते हैं हिंदी में, और इंग्लिश में इसे एस्टेक जैतून कहते हैं, आप 100 ग्राम लेकर इसमें पॉडर मिला लीजिए, दोना का पॉडर बनाईए और आदा आदा चमच, या एक एक चमच, स है घाजियबाद से, राजु जी बताएं कि आप रश्न करना चाहते हैं आप, जी नमस्कार, जी अदब, नमस्कार, जी मेरे मेरे 25 साल एज है, जी मेरे आरे फेक्टर बड़ा हुआ असर मेरा, जी, आजे आरे फेक्टर इतना ज़्यादा बड़ा हुआ है, करीब तरे 54-53 हो रहा है, और मेरे भुतनों में पानी भर जाता है, जी, जख्याब आए है मेरे, पानी कहां भर जाता है, जी बतनों में पानी आ जाता है, पानी जब चलने फिरने में दिक्कत आ जाती है, उच्छे दिखिए, एक बहुत गौर से सुनिये, बहुत गौर से सुनिये आप, ये निसका और पता नहीं आपके साथ क्या हो रहा है डॉक्टर क्या ट्रीट कर रहे हैं ऐसे बार बार तो पानी नहीं आता पानी आने का तो रास्ता होता है गुटने में पानी आने का कोई रास्ता ही नहीं होता कैसे पानी आता है बरहल आप जो भी करना चाहें इलाज करते रहें लेकिन एक इलाज मैं आपको बताता हूँ देखिए पांच सो ग्राम अलसी हलका सा भून कर पॉडर बना लें ठीक है और एक चम्मच यानि तीन चार ग्राम छोटा चाय का चम्मच सुबा और शाम इसे खाना शुरू कर दें यह आपको साथ आठ महीने खाना है ठीक है इतनी लीजिए जितने आपको साथ आठ महीने चले या बार बार लेके पॉडर बना लिया करिए और एक आता है गौन सियाह इसे काला गौन कहते हैं यह अलग से पॉडर बना लीजिए सो दो सो ग्राम खरीद के अलग से पॉडर बना के और जब भी आप ये अलसी खाया करें इसमें या तो आदा गिराम समझ लीजिए कितना होता है या दो चुटकी गौन सिया इसमें मिलाकर अलसी पॉडर में रोजाना खालिया करिए एक बार या दो बार देखिए बहुत सयम रखना हर महीने 20-20 परसेंट फायदा होगा आपको बहुत तहीं से नहीं होगा और अगर इतना सयम रखने को तयार हैं तो ये नुस्खा शुरू करें आपका ठीक होना बहुत जरूरी है आप पर जिम्मेदारी होगी आप बहुत चोटे उमर के हैं और आपको सही इलाज मिलना बहुत जरूरी है ये नुस्खा लें और आपको फायदा होना ममकिन है जे, आपके साथ हमारी शुबकामनाई भी है, जल्द से जल्द आप ठीक हो सकते हैं और हो जाएंगे, एक और दर्शक है, पिंटु जी ने हमें कॉल किया है, उनसे हम बातचीत करते हैं, उन्होंने हमें यूपी से कॉल किया है, पिंटु जी बताइए मेरी माता जी जो उनका लगज़त पच-पन साल के करीपा है, उनको जो है, दो साल, ती साल पहले पारलासिस हुआ था, जो की अब तो ठीक है, दाव अचल रहती तो अब सही है, लेकिन उनका जो स्वाब जो खाने का टेस्ट है, वो नहीं आ रहा है, जो कुछी भी खाती है, तो उनको जिसे अच्छा नहीं लगता, टेस्ट नहीं मिलता, जे, तो यही डाटर से बात करना चाहिए, मैं सबज़ गया, और ऐसी खैर लखा करिये अपनी माता जी का, जिनके पास इतने अच्छे बच्चे हो, उनका ठीक होना तो मुम्किन होता ही है, और लुकिए, अलो विरा का सिर्का ले लीजे, और रोजाना उनके खाने में सुबा शाम दो चम्मच अलो विरा का सिर्का मिला दिया करिए, सिर्का आप समझते हैं ना, अलो विरा का वेलेगर, या साइडर कहते हैं सिर्का, ये जायके में खटा होता है, और उन्हें पलाया करिए, आप देख यह उतको इस फालिज के दुबारा होने से भी रोक सकता है जहां वाके में तो यह भी आपको बता दे कि अगर आप जुड़ना चाहते हैं हकीम साहब के साथ तो कई माध्यम हैं आप हमें कॉल कर सकते हैं उसके अलावा फेस्बुक का जो पेज है हकीम साहब का उनके नाम से ही इसके अलावा ये भी आपको बता दे कि अगर आपका कोई भी सवाल होता है कोई भी प्रश्न होता है किसी तरह की परिशानी आपके साथ हो रही है तो हेल्प लाइन नंबर्स जो है वो भी लगातार आप अपने टेलेविशन स्क्रीन पर देख सकते हैं एक और दर्शक है शबनम जी ने हमें कॉल किया है उनकी क्या समस्या है आईए जानते हैं शबनम जी बताईए शबनम जी बताएं स्वागत है कारिकरम में पूछें अपना सवाल जी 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 जजानता है न फट्रे लें शेल में हूं नकवाण दर्श लेता हैं करूं है और दो घ्राइन है इस पड़ेंघन ही नहीं कहीं है। और किती आयू है आपकी देखिए आट-दस साल से आप परेशान है इलाज भी खूब कर लिए और मेरी बात गौर से सुन लेंगे तो इस आट-दस साल की परेशानी तीन-चार महीने में जा सकती है आपके पास कॉपी पेन तैयार है क्या? अगर आपके पास कौपी पैन तयार है तो लिख लीजे वैसे तो नुस्खा आसान है लेकिन लिखना बहतर है देखिए आप पांच सो ग्राम अलसी लीजे और इसको भून कर पौडर बना लें और सो ग्राम गौन सिया खरी दें लेकिन असली होना चाहिए असली होना चाहिए ये बहुत कड़वा होता है और नकली भी बहुत मिलता है ब्राउन कलर का होता है लेकिन गौन सिया कहते हैं यानि काला गौन तो ये असली मिल गया अगर आपको समझ लीजे कि ये अगर सो ग्राम भी मिल गया तो आपको जब खतम नहीं होगा जब तक जब तक आपको फाइदा न पहुचा दे लेकिन असली लेना जरूरी है इस अलसी में मिला दीजे पाउडर बनीवी अलसी में इसको भी पाउडर बना के मिला दीजे ये रो मेटेरियल लेना पिसा पिसा है नहीं अब ये एक एक कैपसूल सुबा दुपेर शाम आपको खाना है खाने के पश्चात पानी से बगर चर्बी के दूर से या आप रईस हैं तो दूर से भी ले सकते हैं कभी-कभी ये छेसो ग्राम पाउडर खतम होने से पहले आपका रोग मुक्त होना हो जाना चाहिए लेकिन एक बात करना आपके घर में ये वेस्टरन टॉयलेट ना हो तो उसका इंतिजाम करना बस ये मेरी शर्त है आपको मैं दूआ भी करूँआ कि आपको जल्दी फायदा हो शाहाना जी भी जुड़ गई है हमारे साथ लखनाव से हमें कॉल किया है शाहाना जी सवाल कर सकती हैं हलो शाहाना जी सवाल करें हमारे साथ लखनाव से दिक्कत है और मेरे पेट में मतरब पहले डॉक्टर ने अलसर बताया था उसका काफी टाइम इलाज चला फिर उसकी बाद बहुत जादा प्रॉब्लम हो गई थी तो आते सूप गेंगी उसका बहुत इलाज चला तेरे काफी ठीक हो गई मैं लेकिन अभी भी मेरे दो दीन मैंने से अचानक से टेट में दर्द उठ जाता है और पूरी राद दर्द होता है जी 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 एज भी बता दीजे अपनी जी बहुत कम उमर में आप कोई तकलीफ हो गई आँ खाने पीने में वही चीजे काया करें जो ह возм हो जाए आसानी से आपको पता हुआ कोई ने कोई चीज आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल से ह возм होती तो वह चीज मुस्तलब कर दें और अभी तो एक चीज आती बेल का मुरबह जो पत्तर बेल या बेल का बेल पत्तर कहते हैं वो दो अभी दो बहीने बाद आएगी बेल का मुरब्बा आता है मुरब्बा बेल या बेल का मुरब्बा या कौवेट का मुरब्बा कहते है इसको एक कतला हो जाना खाली पेट यानि निहार मूँ सुभई सुभई खा लिया करिए तीन-चार इंच का एक पीस और रोज खाया करिए ज़रुत पर तो रात को भी खा सकते हैं और जब बेल शुरू हो जाए पकी हुई आनी तो आधी बेल रोजाना खाया करें दो वक्त में और पानी खूब पिया करें अंजीर अगर आपको ताजी मिल सकती है अंजीर तो रोजाना दो अंजीर खाया करें अगर ताजी नहीं मिले तो जो ट्राइफूट में अंजीर आती है उसको दूद में उबाल कर खाया करें ये सब घरेली नस्के हैं और कोई भी तेज मसालों की चीज न खाया करें और गौन मौरिंगा सफेद अगर मिल जाए तो आदा गिराओं तूद्व मिला के रोज पिया करें आपको फाइदा मुम्किन है जे राम प्रसाज जी इस वक्त हमारे सथ फोन लाइन पर जुड़ गया है उन्होंने कॉल किया है अलीगर से राम प्रसाज जी बताईए किस तरह की परिशानी है आपके साथ चलिए राम प्रसाज जी से हम बातचीत करने की कोशश करेंगे और कालिकरम की शुरुआत में जैसा कि हमने आपको जानकारी दी कि किस तरह से आप पूरी तरह से फिट रह सकते हैं इसके बारे में विस्तार से लगातार हकीम साहब से हम बातचीत कर रहे हैं किम साथ नींद की अगर बात की जाये जिस तरह का लाइफ स्टाइल हमारा हो चुका है तो नींद हम पूरी नहीं ले पाते हैं कम से कम कितने गंटे सोना जरूरी होता है ताकि हम पूरी तरह से फिट रहें जादा उमर वाले आदमी को छे गंटे कमस कम नींद आनी चाहिए और जवान को साथ या आठ गंटे का समय नींद का चाहिए गफलत की नींद चाहिए यह नींद के पूरे दुनिया के ख्यालात अगर हम लेके सोते हैं तो ऐसे ही सुपन आते हैं और ऐसा लगता है कि हम सोई ही तो नींद भी गफलत वाली आनी चाहिए और ये सहत की निशानियों मेंसे एक है आप यकीन करेंगे कि मैं कभी लेट नी सोता ना लेट उटता जो आदमी जल्दी सोएगा वो ही जल्दी उट सकता है और मैं एक ऐसी जगह चला गया जहां मुझे 20-22 साल गुजारने पड और जहने कितने नाम हैं उसके उसे महारास करते हैं बंबे लेकिन मैंने वहाँ भी आदत नी बड़िए वहां लोग फजर के वक्सोते हैं जे और मैंने अपना मामूल नी बड़ा हम अपने आप में मझबूत हों और बहुत खौाइशें कभी नी बढ़ाई हैं जे खौाइ